Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें इस चैनल को and please like this video अगर आपको पसंद आता है। uh, मेरा एक और चैनल है साइकिक टैरो Shivi 888, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज का जो टॉपिक रहने वाला है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। एंजल्स uh, से मैंने आज पूछा है कि आप लोग जो भी हो, सभी लोग जो भी जिस भी पर्सन से मिले हुए थे, तो आप जो उनसे मिले थे तो आपके और उनके पीछे मिलने का जो उद्देश्य था, क्या वो आपने पूरा कर लिया है? क्या आपने वो लेसन्स को लर्न कर लिया है जो उनसे सीखने थे आपको, या फिर जो भी आप दोनों को मिलाने का परमात्मा का कारण रहा है, क्या आपने उसको पूरा कर लिया है? क्या आपने उस टास्क को अचीव कर लिया है? Let's start your reading dear. Okay, please angels guide कीजिए, क्या मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उन्होंने अपना टास्क कंप्लीट कर लिया है? क्या उनको जो भी उनका मिलने का उद्देश्य था उनके पर्सन से, क्या वो उद्देश्य उन्होंने पूरा कर लिया है? क्या जो सीखना था वो उन्होंने सीख लिया है? Please guide me.
ओके गाइस, तो यहाँ पर कार्ड आ रहा है page of cups, high priestess, magician, hierophant, four of cups, knight of wands, king of pentacles, two of swords, page of swords and devil. Okay <clears throat> तो यहाँ पर क्या नज़र आ रहा है? देखिए, सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर एक, देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था क्लैरिटी। मुझे ऐसा लगता है गाइस कि आप दोनों के कनेक्शन में पास्ट से ही कोई नेगेटिविटी आ रही थी, जिसकी वजह से इस कनेक्शन में ये कहीं क्लैरिटी आप लोगों को नहीं मिल पाती है कि क्या ये पर्सन आपके लिए रेड सही है, या फिर वो भी आपको इस चीज़ को लेकर क्लियर नहीं कर पाते हैं कि क्या आप उनके लिए सही हो। देखिए क्या होता है ना, दो लोग कनेक्शन में आ जाते हैं, ठीक है, तो अगर वो सिर्फ और सिर्फ लव पर फोकस करें, ठीक है, उन दोनों के बीच में जो कनेक्शन में लव है, अगर वो उस लव पर फोकस करें तो वो उनका डिसीजन लेना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन वो क्या करते हैं, फोकस इस पर नहीं करते कि लव कितना है, वो फोकस इस पर करते हैं कि क्या उनका जो कनेक्शन है वो सोसाइटी के हिसाब से या फिर आसपास के हिसाब से, माहौल के हिसाब से फिट बैठ रहा है या नहीं। तो क्लैरिटी बेसिकली इस चीज़ की नहीं होती कि मैं सामने वाले को चाहता हूँ या नहीं, ठीक है, ऑब्वियसली बात है इस चीज़ की क्लैरिटी सभी के पास होती है कि मुझे सामने वाला इंसान, वो मैं उसको चाहत रखता हूँ उसकी या नहीं, मुझे उससे प्यार है या नहीं, इसकी क्लैरिटी हर इंसान को होती है। प्रॉब्लम कहाँ आ रही होती है कि जो भी चीज़ें वो आपके साथ आगे बढ़ाना चाहता है उसमें सारी चीज़ें अलाइनमेंट में हैं या नहीं। कहने का मतलब है कि अगर आपका पर्सन आपके साथ मैरिज करना चाहता है तो मैरिज के साथ जो भी सुइटेबल कंडीशंस हैं वो सारी कंडीशंस फुलफिल हो पा रही हैं या नहीं, मैरिज के लिए जितनी चीज़ें चाहिए वो चीज़ें सब हो पा रही हैं या नहीं। अगर वो हो पा रही हैं तो मैरिज आराम से हो जाती है, पर अगर वो चीज़ें नहीं हो पा रही हैं तो इंसान फिर ना कनेक्शन में रहता है, प्यार में भी रहता है, बट शादी में नहीं जा पाता है, समझ गए होगे आप। तो वो एनर्जी रहती है, तो इंसान कहता है क्लैरिटी नहीं है। बेसिकली क्लैरिटी मतलब क्या? क्लैरिटी मतलब आपको ये तो हमेशा पता होता है कि आप उस इंसान को चाहते हैं या नहीं। क्लैरिटी नहीं होती अलाइनमेंट की, कि सब चीज़ें अलाइन कैसे हों, ठीक है। तो यहाँ पर हम डेविल को एक बार क्लैरिफाई करते हैं, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि आ, क्या सिनेरियो है। प्लीज़ क्लैरिफाई कीजिए एंजल्स डेविल। देखिए मुझे ऐसा नज़र आता है कि आपके पास ये ये जो कमिटमेंट आनी थी ना, वो कमिटमेंट आपके पास नहीं आ पा रही थी। उसके काफ़ी सारे कारण थे गाइस। आपकी जो मैरिज नहीं हो पा रही थी इस पर्सन के साथ, या फिर आपके पर्सन आपको ऑफ़र नहीं कर रहे थे, या फिर आपके पास ऑफ़र नहीं आ रहे थे, उसका कारण था गाइस कहीं ना कहीं आपके पर्सन के माइंड में बहुत ज़्यादा द्वंद था, ठीक है। ये पर्सन मतलब जैसे होता है ना कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काफ़ी उस तरीके के इंसान होते हैं जो, अ, मतलब एक तरीके से सही समय पर सही डिसीजन नहीं ले पाती क्योंकि उनके अंदर बहुत सारी एडिक्शंस होती हैं। आपका जो पार्टनर है डेविल की एनर्जी, अब देखिए ये, अ, जो डेविल की एनर्जी है ये आपके अंदर भी हो सकती है, क्योंकि हम ये नहीं कहेंगे कि सिर्फ आपके पर्सन के अंदर है, आपके अंदर भी हो सकती है। आपको भी कुछ चीज़ें ऐसी थी जो चाहिए थी शायद अलाइनमेंट में, या फिर आपको भी लग रहा था कि ये पर्सन सिर्फ और सिर्फ आपसे बात करनी चाहिए। देखिए एक चीज़ मैं बताती हूँ, कनेक्शन में आज के टाइम में ना लोग लव पर फोकस नहीं करते, वो फोकस करते कि कहीं तुम किसी और से बात तो नहीं कर रहे, कहीं तुम you know doubt की जो एनर्जी होती है जिसे हम कहते हैं ट्रस्ट इश्यूज, ठीक है, तो वो ट्रस्ट इश्यूज ज़रूरी नहीं कि आपके, अ, रियल हो, ओरिजिनल हो। ज़रूरी नहीं है कि जो आप ट्रस्ट, अ, मतलब जो आप you know किसी पर इल्ज़ाम लगा रहे हो वो रियल और जेन्युइन हो। ऐसा भी तो हो सकता है कि उस इंसान को ना मतलब, अ, फन लविंग इंसान है, उसको मज़ा आता है लोगों से बात करने में, अपोजिट जेंडर से बात करने में। तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि वो उन सब, उन सबसे प्यार करता है या सबको लाइक करता है या फिर you know एक, अ, बेकार ही इंसान है। ऐसा भी तो हो सकता है कि उसके मन में हो सिर्फ आप, लेकिन वो बात करता है तो उसको मज़ा आता है। मतलब एक you know इसको हम ऐसे ले सकते हैं कि you know एक हर व्यक्ति की एक स्वतंत्र सोच होती है, ठीक है। तो वो स्वतंत्र सोच जो होती है ना, वो कनेक्शन में आकर इंसान कहता है कि उसको कंट्रोल करने की कोशिश करता है। वो ये कहता है कि तुम अब मुझसे ही बात करोगे, ठीक है, मेरे साथ ही रहोगे, मेरे साथ ही तुम जो करना है तुम्हें करना है, तुम किसी और के पास मत जाओ। क्यों वो इनसिक्योरिटी होती है दूसरे वाले पार्टनर को, तो वो क्या करता है, उसे कंट्रोल करने की कोशिश करने लगता है। अब एक इंसान है जो कंट्रोल होना पसंद नहीं करता, ऐसा नहीं है कि वो आपकी जगह किसी और को दे रहा है या वो आपको नहीं चाहता किसी और को चाह रहा है या फिर वो you know, अ, किसी और के पास भाग रहा है, ऐसा नहीं है, ठीक है। एक होता है कि आप, आप थोड़े इंट्रोवर्ट हो, आपको नहीं मन होता है किसी से बात करने का, बट वो एक्सट्रोवर्ट है, उसका सबसे मन होता है बात करने का। पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो आप सबको चाहता भी है। आई, I hope आप समझ गए, ठीक है। मतलब किसी से बात करने का मतलब ये नहीं है कि सब चाहत है उसको, ठीक है। आ, आपसे वो आपके साथ जो कनेक्शन डेफिनेटली वो ज़रूरी थोड़ी कि सबके साथ वो कनेक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है ना, काफ़ी सारे एडिक्शंस होते हैं जिनमें इंसान क्या करता है, कनेक्शन को बेकार करता है। फिर अब एक इंसान इस तरह की हरकत करेगा, दूसरा ट्रस्ट इश्यूज आएंगे उसके मन में, तीसरा क्या होगा, लड़ाई झगड़े हो गए, चौथा ब्लॉक अनब्लॉक, इंसान को कोई भी चीज़ आसानी से मिल जाती है तो उसका ईगो हाई हो जाता है, तो फिर वो ब्लॉक अनब्लॉक वाली सिचुएशन बनती है। तो इस तरीके की तमाम नेगेटिविटी, फिर ईगो क्लैशेस होते हैं क्योंकि भाई ईगो भी बहुत भयंकर है सबका आज के टाइम में, ठीक है, चाहे आपका हो चाहे आपके पर्सन का हो। फिर गुस्सा बहुत भयंकर है, आ-, इंसान गुस्से में डिसीजन लेता है, ठीक है। फिर वाणी बहुत ख़राब है। देखिए power of thoughts, power of, uh, words, uh, ठीक है, पावर ऑफ, uh, है ना, power of thoughts, power of words, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को मालूम नहीं होती, आपको लगता है कि हम कुछ भी बोलें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपका जो एक एक बोला हुआ शब्द होता है वो यूनिवर्स तक जा रहा होता है। तो आप जब शब्द निकाल रहे होते हैं ना मुंह से, क्या पता आपके पास आपका थ्रोट चक्र एक्टिव हो, आपकी बोली हुई बात सच हो रही हो। अब आपने कह दिया अपने पर्सन से किसी भी गलत, कोई भी गलत बात आपने अपने पर्सन से बोल दी, जाओ तुम्हारे साथ ऐसा हो, जाओ तुम्हारे साथ वैसा हो, तो वो चीज़ें सच हो गई, ठीक है, अब हो रही हैं वो चीज़ें। अब आपको परेशानी हो रही है कि उसके साथ वो चीज़ें क्यों हो रही हैं, वो क्यों थर्ड पार्टी में चला गया।
ऐसा भी तो हो सकता है कि वो सारे शब्द आप ही ने बोले हों उसको, वो सारा जो गंदा संदा है वो आपने बोला हो और आपको लग रहा है कि वो जा रहा है, लेकिन ये आपके शब्दों का असर हो, ठीक है ना। तो जब इंसान डिस्टॉर्टेड होता है ना तो बहुत गंदी बातें करता है, बहुत गंदा बोलता भी है, क्योंकि मैंने कमेंट सेक्शन में वो गंदगी देखी है, ठीक है। और you know कई बार ऐसा भी होता है कि आप बहुत सारा गलत सोच भी रहे होते हो सामने वाले के बारे में, तो जब आप उसे गलत थॉट्स भेज रहे होते हो तो वो भी वहाँ से you know reflect होते हैं, ठीक है, कि आप इस तरीके की चीज़ें भेज रहे थे तो इसी तरीके से उसने रिस्पॉन्स भी कर दिया। तो कई तरीके की चीज़ें थी जो आपके कनेक्शन में एक कहते हैं ना डेविल का काम कर रही थी और आपकी मैरिज को रोके हुए थी। यहाँ पर देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, ये सारे डेविल्स थे। अब आप बोलोगे मैम डेविल कौन होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ ब्लैक मैजिक से ही होती है, ठीक है। इंसान समझ नहीं पाता, लेकिन आप नोटिस कीजिएगा कुछ कनेक्शन में गलतियां आपसे और आपके पर्सन से बहुत ज़्यादा होती हैं, ठीक है। सही समय पर सही बात ना बोलना, कम्युनिकेशन गैप, ठीक है, ईगो क्लैशेस और एडिक्शंस, ठीक है, अम, किसी की चाहत कुछ है, किसी की चाहत कुछ है, किसी का करियर कुछ है, किसी का करियर कुछ है, ठीक है, अलाइनमेंट ना आना, दोनों की अंडरस्टैंडिंग मैच ना करना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और इन सब की जब चीज़ें, इन सबसे जब चीज़ें बिगड़ती है तो इंसान कहता है कि आ, हमारी कनेक्शन में किसी ने ब्लैक मैजिक कर दिया, पर ऐसा ज़रूरी नहीं कि वो ब्लैक मैजिक हुआ हो, ऐसा भी तो हो सकता है कि आप दोनों में ही कमियां रही हों। तो वो चीज़ यहाँ थी जो आपको सीखनी थी, ठीक है। I hope आप लोगों ने सीख ली होगी, क्योंकि आ, मुझे तो अभी भी टू ऑफ शॉर्ट्स की एनर्जी नज़र आती है। अभी भी काफ़ी सारे लोगों को मैनिफेस्टेशन में प्रॉब्लम है। देखिए अगर आप आज भी इस पर्सन को मैनिफेस्ट नहीं कर पाते या क्लैरिटी नहीं है कि क्या ये पर्सन मेरे लिए सही है या नहीं, इसका मतलब है कि इनर वर्क करने की अभी और ज़्यादा ज़रूरत है। कुछ ब्लॉकेजेस अभी भी बने हुए हैं। एंजल्स कह रहे हैं कि आपने बहुत सारी चीज़ों को हील किया हो सकता है, बट अगर अभी भी आप क्लियर माइंड के साथ मैनिफेस्ट नहीं कर पाते हैं या आप क्लैरिटी के साथ नहीं बोल पाते हैं एंजल्स को कि मुझे तो यही इंसान चाहिए या फिर यही मेरे लिए बेटर है, इसका मतलब है कि अभी भी कुछ डेविल्स आप दोनों के अंदर हैं या उनको भी अभी क्लैरिटी नहीं है, वो भी अभी you know देख नहीं पाते कि आ, आप और वो कितने ज़्यादा एक हैं। तो कहीं ना कहीं अभी भी कुछ इनर वर्क बाकी है, ठीक है। यहाँ पर एंजल्स कह रहे हैं कि आप अपने इंट्यूशंस को सुनकर आप लोगों ने कभी डिसीजन नहीं लिया, आपने भी और आपके पर्सन ने भी। You know what, आप लोग हमेशा एक दूसरे को स्टॉक करते रहे, एक दूसरे को जज करते रहे। ठीक, ऐसा नहीं था कि आप दोनों ने एक दूसरे को ब्लॉक मारा तो अब आपका मन खराब, मतलब अब आपको ये है कि आपको बात करनी नहीं है। ऑफकोर्स ब्लॉक मारने के बाद आप वेट करते हैं सामने वाले के कॉल मैसेज का या ठीक है अनब्लॉक करने का, या वो भी आपके अनब्लॉक करने का वेट करता है, कॉल मैसेज का वेट करता है। तो ये सारी चीज़ें आपकी लाइक कनेक्शन में चल रही थी ऑलरेडी। आपके इंट्यूशंस बता भी रहे थे कि आप दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा चाहते हैं, लेकिन आपने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया। क्यों? क्योंकि आप जो चाहते थे, जिस तरीके से चाहते थे, उस तरीके से सामने वाला रिस्पॉन्स नहीं कर रहा था। यानी कि आपका पार्टनर चाहता है आप इस तरीके से बोलें, इस तरीके से काम करें, आप नहीं कर रहे हो। आप चाहते हो इस तरीके से बोले, इससे बात ना करे, उससे बात ना करे, वो भी नहीं कर रहा है।
तो यहाँ पर क्या होता है, ईगो क्लैशेस होने की वजह से आपने इंट्यूशंस को फॉलो नहीं किया। आप दोनों एक दूसरे को, आप दोनों हमेशा ये देखते रहे कि सामने वाले कमियाँ कितनी हैं, ठीक है। और एंजल्स आपको ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि जो लव होता है वो अकारण होता है। अकारण मतलब उसका कोई कारण नहीं होता है। अगर किसी चीज़ का कारण है तो फिर यहाँ पर आपने अपने लॉजिकल माइंड का यूज़ किया है, क्योंकि लव हमेशा ही उसका कोई कारण नहीं होता है, ठीक है। अब आप कहोगे कि कारण है कि वो बहुत खूबसूरत है, कारण है कि वो ऐसा है, वो वैसा है। तो जहाँ पर कारण होते हैं वहाँ लॉजिकल माइंड का यूज़ किया गया है। जहाँ पर आप ये कहें कि सामने वाला मुझे पसंद तो है लेकिन ये नहीं पता कि क्यों पसंद है, वो एक्चुअल लव है, क्योंकि आप सोल अट्रैक्ट कर रहे हो, राइट। तो यहाँ पर वही एनर्जी है कि आपने कभी इंट्यूशंस नहीं फॉलो किए, आपके पर्सन ने भी कभी इंट्यूशंस फॉलो नहीं किए, हमेशा फॉलो किया सामने की, सामने वाले की अच्छाइयाँ या कमियाँ। जब अच्छी लगी तो सब कुछ बहुत अच्छा है, जब कमियाँ दिखाई दी तो सब कुछ बहुत बेकार है। तो इस तरह की एनर्जी एंजल्स बता रहे हैं कि ये सारे लर्निंग लेसन्स थे जो आपको इस कनेक्शन में लर्न करने थे। दूसरा यहाँ पर था कि जब you know आपके पर्सन के पास या आपके पास डिसीजन लेने का टाइम आया तो यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स हैं, तो स्टेबिलिटी चुनेंगे कि मैरिज चुनेंगे, ठीक है। मतलब यहाँ पर ये होता है ना कि आप अपनी लाइफ में सब कुछ अलाइनमेंट में चुनेंगे या फिर मैरिज चुनेंगे। ज़रूरी नहीं कि आपकी मैरिज आपकी चीज़ों से अलाइन कर रही हो। फिर से सुनिए, बहुत सारे लोगों के कनेक्शन में ऐसा होता है कि you know कुछ डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है। अब जब बात मैरिज की आएगी तो वो डिफरेंसेस के साथ आपको एक्सेप्ट करना होता है, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, स्टेबिलिटी चुनते हैं उस वक्त, ये देखते हैं कि सब कुछ अच्छा अच्छा कहाँ से मिल रहा है उसमें चले जाते हैं, कंफर्टेबल जो भी कंफर्टेबली जो भी चीज़ें मिल रही हैं उसके साइड में चले जाते हैं और कर लेते हैं अपना काम। तो वो चीज़ यहाँ पर एंजल्स बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप दोनों को हमेशा जब भी चूज़ करना है तो चूज़ ये करना है ना कि आपका, आप you know किसी कनेक्शन में रहना चाहते हैं या नहीं। अब उस वक्त में आप कोई मनी फोकस कर रहा है, कोई करियर फोकस कर रहा है, कोई फोकस कर रहा है फियर को, ठीक है, कि आ, कोई फोकस कर रहा है कि लोग क्या कहेंगे। तो इस तरह की चीज़ें भी थी जो आपको लर्न करनी थी, ठीक है। तब जाकर आ, यहाँ पर यूनिवर्स का कोई एक्शन हो सकता था, तब जाकर आप दोनों के बीच में चीज़ें क्लियर हो सकती थी, क्लैरिटी आ सकती थी। तो इसके लिए लगता है इनर वर्क। तो मुझे लगता है डेफिनेटली कुछ चीज़ें अभी भी बाकी हैं जो आप लोगों ने नहीं कर पाई हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर जब तक आप अपने माइंड से हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो जाते तब तक किस तरीके से आपका यूनियन पॉसिबल हो, एंजल्स पूछ रहे हैं, ठीक है। आपको हंड्रेड परसेंट अपने माइंड से क्लियर होना पड़ेगा कि आप क्या चाहते हैं, और आपको ये कहीं ना कहीं ऐसे नहीं कि आपकी ये जो चाहत है वो उस हिसाब से है, माइंड की क्लैरिटी के हिसाब से, ठीक है, कि आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं, और अगर श्योर हैं तो क्यों श्योर हैं, ये चीज़ है एंजल्स आपसे पूछने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। I hope guys आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आई तो guys please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.